आज आपके साथ मिनी साइज़ के या स्मॉल साइज़ के आलू के समोसों की एक परफेक्ट और बेस्ट रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप बच्चों की पार्टीज़ वगैरह के लिए भी बना सकते हैं। और इसके अलावा अफ्तार पार्टीज़ के लिए या ऐसी दावतों के लिए जहाँ पर फूड की बहुत सारी वैरायटी होती है, उनके लिए भी ये एक बेस्ट रेसिपी है, ताकि अगर कोई गेस्ट कम क्वांटिटी में कोई चीज़ खाना चाहता है या सिर्फ ट्राई करना चाहता है तो वो इसको ईजीली ट्राई कर सकता है। इस तरह से फूड भी वेस्ट नहीं होगा और ज़ाहिर है देखने में भी ये बहुत ही क्यूट लग रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's kitchen. तो चलिए स्टार्ट करेंगे रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले समोसों की डो तैयार करने के लिए मिक्सिंग बाउल में डालेंगे एक कप मैदा। अब आपने जितनी भी क्वांटिटी में समोसे तैयार करने हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रेसिपी को डबल या ट्रिपल कर सकते हैं। एक कप मैदे से ये स्मॉल साइज़ के चौबीस समोसे बनकर तैयार होंगे और अगर आप रेगुलर साइज़ के समोसे बनाना चाहते हैं तो इतने मैदे से आठ समोसे बनेंगे। अब इसमें शामिल कर देंगे दो टेबलस्पून घी। यहाँ पर मैं इसमें खालिस घी शामिल कर रही हूँ, आप चाहें तो वेजिटेबल घी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ऑयल इसमें शामिल नहीं होगा क्योंकि ऑयल से समोसे उस तरह से खस्ता नहीं बनते जिस तरह से घी से बनते हैं। इसके बाद इसमें शामिल करेंगे आधा चाय का चम्मच नमक और वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन, या आप इसकी जगह पर वन फोर्थ टी स्पून ज़ीरा भी शामिल कर सकते हैं। तो बस अब इन तमाम चीज़ों को मैदे में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्पेशली इस बात का ख्याल रखिएगा कि घी मैदे में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। मिक्सिंग करने के बाद अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी शामिल करेंगे और इसकी डो तैयार कर लेंगे। एकदम से हमें ज़्यादा पानी शामिल नहीं करना क्योंकि इसको गूंदने के लिए हमें बहुत थोड़े से पानी की ज़रूरत होगी और डो भी हमें थोड़ी सी सख्त तैयार करनी है। तो बस यहाँ पर हमारी डो तैयार हो चुकी है। आप देखिए डो कितनी सख्त है, इससे ज़्यादा हमें इसको सॉफ्ट नहीं करना। अब इसे हम कवर कर देंगे और आधे घंटे के लिए इसी तरह से रूम टेम्परेचर पर पड़ा रहने देंगे ताकि डो थोड़ी सी सेटल हो जाए और उतनी देर में हम इसके लिए आलू की stuffing तैयार कर लेंगे। तो stuffing बनाने के लिए फ्राइंग पैन में शामिल करेंगे तीन से चार खाने के चम्मच ऑयल और इसमें शामिल कर देंगे एक छोटे साइज़ का बारीक चॉप किया हुआ प्याज। साथ ही इसमें जाएगा एक चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन्हें ऑयल में एक दो मिनट तक हल्का सा फ्राई कर लेंगे जब तक कि इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए और प्याज का कलर ट्रांसपेरेंट हो जाए। इसके बाद इसमें शामिल कर देंगे उबले हुए आलू। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लेकर उनको बॉईल करके हाथ से क्रश कर लिया है। बस ये ध्यान रखना है कि इनको हमें बिल्कुल बारीक नहीं पीसना क्योंकि बिल्कुल मैश हुए हुए आलू समोसों में अच्छे नहीं लगते। बस इस तरह से आलू के जो भी पीसेस बड़े हों आप चम्मच की मदद से उनको तोड़ सकते हैं। इसके साथ ही इसमें जाएंगे स्पाइसेस। एक चाय का चम्मच chaat masala powder, एक चाय का चम्मच भुना और कुटा हुआ ज़ीरा, एक चाय का चम्मच या हस्ब ज़ायका इसमें सब्ज़ मिर्च शामिल करेंगे।
आधा चाय का चम्मच या हस्ब ज़ायका नमक, एक चाय का चम्मच भुना और कुटा हुआ धनिया, एक चाय का चम्मच या हस्ब ज़ायका कुटी हुई लाल मिर्च और आधा चाय का चम्मच जाएगा इसमें हल्दी पाउडर। बहुत सारे लोग आलू की STUFFING को इस तरह से पकाकर समोसों में फिल नहीं करते, लेकिन अगर हम STUFFING को इस तरह से पकाकर समोसों में फिल करते हैं तो एक तो स्पाइसेस का कच्चापन ख़त्म हो जाता है और सेकंड पकने की वजह से इनका बहुत ही अच्छा अरोमा निकल कर आता है। ट्राई कीजिएगा अगर आपने कभी इस तरह से ट्राई नहीं किया, बहुत ही मज़े के समोसे बनते हैं। तो बस स्पाइसेस शामिल करने के बाद इसी तरह से लगातार हिलाते हुए इसको मैंने दो तीन मिनट तक पकाया है। और अब लास्ट में इसमें शामिल कर देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमारी STUFFING बिल्कुल तैयार है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे एक साइड पर रख देंगे। तो चलिए अब तैयार करेंगे समोसे। यहाँ पर हमारी डो भी बहुत अच्छे से सेटल हो गई है। अब इसको इस तरह से हाथ से रोल कर लेंगे और उसके बाद इस डो को इस तरह से बारह इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे। तो इससे चौबीस समोसे बनकर तैयार होंगे, क्योंकि एक पेड़े से हम दो समोसे बनाएंगे। लेकिन अगर आप रेगुलर साइज़ के समोसे बनाना चाहते हैं तो फिर आप इसको चार इक्वल पोर्शंस में डिवाइड करें, उससे हमारे आठ समोसे बनेंगे। इसके बाद इस तरह से हाथ की मदद से इनके पेड़े तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से इसके ये छोटे-छोटे से पेड़े तैयार हो जाएंगे। अब इसको हम बेल लेंगे, लेकिन इसको हमें बिल्कुल राउंड नहीं बेलना, लंबाई में बेलेंगे, थोड़ा सा ओवल शेप में। तो सभी पेड़ों को यहाँ पर मैंने लंबाई में बेल लिया है। अब इनकी हम एक ही साथ कटिंग कर लेंगे। ये बिल्कुल भी आपस में चिपकेंगे नहीं, क्योंकि इसमें हमने घी शामिल किया था। तो अब इस तरह से ये आधी कटी हुई समोसे की पट्टी लेंगे और हाथ की मदद से हर तरफ इसके हल्का हल्का सा पानी लगा देंगे बाइंडिंग के लिए। पानी हमें बहुत ज़्यादा भी नहीं लगाना, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि कोई भी किनारा पानी के बगैर खाली ना रहे। अगर कोई किनारा पानी के बिना थोड़ा सा भी खाली रह गया तो वहाँ से बाइंडिंग अच्छे से नहीं होगी और जब आप समोसों को फ्राई करेंगे तो आपके समोसे खुल जाएंगे। बहुत ही छोटे साइज़ के समोसे हैं, दिखने में लगता है कि बहुत अच्छे से सील हो गए हैं, लेकिन बाइंडिंग करते हुए आपने फिर भी ख़ास ख्याल रखना है। तो ये देखें, छोटा सा क्यूट सा समोसा हमारा तैयार है। सेम इसी तरह से अगला समोसा तैयार करेंगे। समोसा पट्टी के हर तरफ हल्का हल्का सा पानी लगाएंगे। पानी लगाने के बाद दोनों साइडों से इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर देंगे और जो समोसे की ये नोक है इसको हल्का सा प्रेस करके बंद कर देंगे। इसके बाद समोसे को खोलकर इस तरह से हाथ पर रख लेंगे और इस वाले जॉइंट को भी अच्छे से प्रेस करके सील करेंगे। थोड़ी सी STUFFING डालेंगे क्योंकि बहुत ही छोटा समोसा है, इसलिए STUFFING भी हम इसकी कम ही रखेंगे। इसके बाद इसको इस तरह से हाथ से अच्छे से प्रेस करके सील कर देंगे।
तो लीजिए, छोटा सा आलू का समोसा तैयार हो गया है। तो लीजिए, यहाँ पर हमारे सारे आलू के समोसे तैयार हो गए हैं और अभी इन्हें हम करेंगे फ्राई। और फ्राई करने के लिए सेम बड़े समोसों की तरह ही इनको फ्राई करेंगे। ऑयल का टेम्परेचर ना तो बहुत तेज़ गर्म हो और ना ही बहुत ठंडा हो। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ऑयल में हल्के हल्के से बबल्स निकल रहे हैं, तो बस इस तरह का टेम्परेचर हो। अगर ऑयल तेज़ गर्म होगा तो इन पर बहुत जल्दी कलर आ जाएगा और समोसे क्रिस्पी नहीं बनेंगे। स्टार्ट में हमें इसमें चम्मच नहीं चलाना, लेकिन जब इस तरह से समोसे थोड़े से सॉलिड हो जाएंगे तो फिर इस तरह से उलटते पलटते हुए इनको गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो तकरीबन पाँच से सात मिनट का टाइम लगा है और हमारे समोसे बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो आप देखिए सारे समोसों के ऊपर कितना इक्वल एक जैसा कलर आया है और ये इसी वजह से है क्योंकि फ्राई करते हुए हमने इनका ख़ास ख्याल रखा है। थोड़ी थोड़ी देर के बाद इनको उलटते पलटते रहना है ताकि ये कहीं से डार्क या कहीं से लाइट ना हो जाए। तो अगर आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना भी आपने बिल्कुल नहीं भूलना। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस भी ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि आपसे इस तरह की नई आने वाली कोई भी रेसिपी वीडियो मिस ना हो। बहुत ही मज़े की रेसिपी है। जब आप इस रेसिपी को एज it is try करेंगे तभी आपको अंदाज़ा होगा। फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।